नमस्कार स्वागत है आप सबका हमारे खास प्रोग्राम और आपके पसंदी दाश्यों सितारों काइना में जिसमें हम आपको बताते हैं इंडोस्री से जोड़ी किसे फिल्म नाम चहरे हस्ती गाने ट्रेलर काइना जो होते हैं उनके दर्शक जो हर अच्छे बुरे भले को ज अचाते हैं उन तक अपने कमेंट्स के जरिये अपने व्यूस के जरिये और अपने प्यार के जरिये और उसी प्यार को हम इस प्रोग्राम में कमेंट के जरिये लेकर आप लोगों के बीच आते हैं जिसमें हम बताते हैं कुछ आलोचना भरे कमेंट्स भी और कुछ साकरात् लेकिन कमेंट बताने से पहले हम उस चीज से जुड़ी आपको उस खास जो ऐसे स्पेशल गाने हैं या ट्रेलर हैं उनसे जुड़ी कोई खास खबर भी बताते हैं आमतोर पर हम हर नई और लेटेस्ट वीडियो चाहे वो ट्रेलर के रूप में हो गाने के रूप में हो वो शोशल मेडिया पर रिलीज होने वाली भोशपूर इंडोस्टी से जुड़ी हर वो ऐसी वीडियो जस पर लोग अपनी प्रतीक्रिया देते हैं वो सब हम आपको बताते हैं अगेऍ yıl हम रिटेश का गाना लालाल ड्रे का आइना आप लौगंको दुखा चुक은 है लेकिन दोबारा से इस गाने का आइना लेकर हमें इस लह आना पड़ा हैं क्यांकि बड़ी तेजी से इस गाने की वीव का इना लेका अपने जीम अगने हैं जादा व्यूज हासिल कर चुका है यह गाना और उमीद लगाई जा रही है क्योंकि ग्राफ बहुत तीजी से आगे भाग रहा है देखकर अंदाजा लगाए जा रहा है कि पवन सिंग के बाद रितेश भी दो-दो गानों से इंडोस्री में हाइस्ट व्यूज के रिकॉर्ड स्थापिक कर सकते हैं गोरी बा तोर्चुनरी बा लाल राल रे इतना जादा पॉपुलर है कि हिंदी सेने प्रेमी हिंदी संगीत प्रेमी भी इस गाने को बड़े चाव से सुन रहे हैं और इस पर वीडियो बनाते नजर आ रहे हैं फिलाल तीन करोड व्यूज आगे तिक्रिया दी है कितने लोगों ने आलोचना की है वो सब बताएंगे लेकिन उससे पहले रुटेश के इस गाने से जुड़ी एक खास खबर जान लेते हैं यहां वैसे तो अभी तक भोजपुरी सिनेमा, एल्बम्स के सहनशा, गाईकी के सिर्मोर पवन सिंग को कहा जाता है क्योंकि शोशल मीडिया पर भी और आमदर्शकों में भी उनकी पहचान और उनके गाने की लोग प्रियता काफी जादा है लेकिन पवन सिंग के बाद अगर किसी की बात करें तो वो हैं रितेश पांडे जिनके गानों को शोशल मीडिया पर बहुत सराह जाता है और पवन सिंग के बाद रितेश ही हैं जिन्होंने एक गाने से हाइस्ट व्यूज का रिकॉर्ड बनाया हुआ है रितेश पांडे का एक और गाना बड़ी तीजी से आगे बढ़ रहा है जसने खेसारी लाल की भी गाने को पीछे छोड़ दिया है रितेश पांडे का एक गाना एक महिने पहले रिलीज किया गया था जिसके बोल थे गोरी तोर चुनरी बाल लाल लाल रे वेब म्यूसिक से इस गाने को 8 दिमबर 2018 को रिलीज किया गया था एक महिने में इस गाने को 31 मिलियन यानि सारे 3 करोड लोग देख चुके हैं जब कि खेसारी लाल का गाना ठीक है, चार महीने पहले रिलीज किया गया था, जिसे 40 मिलियन यानी 4 करोड लोगों ने देखा है, रितेश का गाना कुछी दिनों में खेसारी के गाने का रिकॉर्ड छू सकता है, लेट से रिलीज होने के बावजूर, खरीबी सूतरों की माने तो अपने इस गाने से रितेश फर से पूरा हाइस्ट रिकॉर्ड बना सकते हैं, और अपने दो हाइस्ट व्यूस का रिकॉर्ड बना कर पवन की बराबरी भी कर सकते हैं, पवन से बराबरी यानी इंडोस्टी का सुपर हिट सिंगर, फिलाल दोनों की इस रेस में, खेसार नेक्स्ट उनाई निवस भोजपुरिया सें मम्ता की रिपोर्ट तो जितने लोगों को पसंद आया हैं जितने लोगों को पसंद आया हैं वसे क्रेडिट पहला इस गाने का विशाल दूबे को ही जाता है लेकिन दोबारा इस गाने को नए वर्जन में बनाने का क्रेडिट सर्फ और सर्फ रतेश पांडे को जाता है फिलाल रितेश पांडे के इस गाने को कितने लोगों ने प्यार दिया है कैसे प्यार भरे कमेंट्स किये हैं देखिए जरा लिखते हैं नाइस वीडियो रितेश जी बिक कुमार लिखते हैं जी और रितेश पांडे वीडियो बहुत अच्छा लगा आगे इन्होंने जो भी चीजें लिखी है वहा रितेशSm第 ke के बहुत ज्यादा पसंद आया हुगा धरमवीर magget एक महिनी में 22 he स्वेता कुमारी लिखती हैं धमाल मचा दिया है ये गाना वेरी नाइस लाइका चिलाले सब माल माल रहे एंचड़ल जवानी आगे इन्होंने गाने के बोल लिखे हैं जो इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद आए हैं दरसल ये कमेंट एक हफ्ते पहले का है क्योंकि दो करोड से बहुत आगे इस गाने के व्यूस बढ़ चुके हैं और बड़ी तीजी से आगे बढ़ रहे हैं लव औन हीट इस्टेटरस लिखते हैं I love you सुनेल लिखते हैं गुद नाइट रितेश पांडे प्रमोद गुपता लिखते हैं सिंगर सुपर हिट सॉंग है रितेश अगला कमेंट रवी किशन शुकला कहे जो लिखते हैं आप तो बेस्ट सिंगर हो ही आज आपने साबित भी कर दिया रितेश भाई राफीक शेक लिखते हैं 21,000 डसलाइक जलने की भी हद होती है यार याने इने भी इस बात का बोरा लग रहा है कि रितेश के इस गाने को लोगों ने डसलाइक क्यों किया क्योंकि इने ये गाना बहुत पसंद में आया है आशुतोष बबलू लिखते हैं प्रियंका सिंग अन्तुरा आप फ्यूचर की इंदू सोनाली है आपकी अवास कमाल है भोजपुरी में आइटम सौंग के नाम से जाने जाओगे रजनी शुपाध्याई लिखते हैं जैहो रितेश भाई सुपर हीरो भोजपुरी एंटर्टेन्मेंट लिखते हैं बिल्कुल साप सुत्रा सौंग है भाई अनलव्ली म्यूजिक आइम ऑल्सो पैनो प्रवन भया मनीश राज लिखते हैं सुपर सौंग वर्तेश भाईया जोगेंदर यादव लिखते हैं नाइस सौंग रोहित कुमार लिखते हैं नाइस सौंग और दीपक सिद्दार भी लिखते हैं नाइस सौंग ये अच्छी अच्छी और प्यारे प्यारे कमेंट जानने के बाद वक्त हो चला है कुछ आलोचना भरे कमेंट्स भी जान लेने का जिसमें लोगों ने जम कर इस गाने की खिचाई की है कमिया निकाली है अपना गुस्ता निकाला है कम मिले हैं आलोचना भरे कमेंट्स लेकिन बिले हैं कैसे मिले हैं देखिए स्कोटी इंफो लिखते हैं खेसारी लाल होते तो और मजा था स्टाइलिंग बॉय चंदन लिखते हैं सौंग कॉपी किया गया है बट एक नमबर भाई ऐसे कलब लिखते हैं रुदेश पांडे ये सौंग छोटा बच्चा का सौंग चुरा के गाया है अर्मान खान लिखते हैं आपने फेमस करवान आगे इन्होंने गालिया लिखी है देवींद्र कुमार लिखते हैं येलो टीशिट वाली का एटिट्यूट किसको अच्छा नहीं लगा जा कास वीडियो लिखते हैं लड़के के टैलेंट को चुराया हुआ गाना है भाई सहमत हो तो लड़के के लिए लाइक करो डबलू कुमार लिखते हैं इन्होंने इन्हें भी शायद गाना पसंद नहीं आया है और इसलिए इन्होंने अपना गुस्सा इस तरह से निकाला है और ऐसे शब्दों से निकाला है कि हम बोल भी नहीं सकते हैं आप लोग देख सकते हैं पॉस्ट टाइम गाना दूसरा सिंगर में गा चुका है उसका भी बहुत ही अच्छा लगा वाला आवाज है वैसे आपका कॉपी बहुत अच्छा लगा सुनके चलते रहो भाईया सब लोग चंदन यादव लिखते हैं यह तो पहले तुफानी लाल यादव ने गाया था वही गाने का कॉपी किया है तो आज के इस खास प्रोग्राम में सिर्फ इतना ही कल फिर होगी मलाकात ऐसे कमेंट से निराश होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है क्योंकि गाना इतना आगे आजग नाजग नमशकार